Hey guys, welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि पेटीएम में आपको फिक्स्ड डिपॉजिट कैसे करनी है। तो देखिए, कल मैंने एक वीडियो बनाया था कि स्वीप इन क्या होता है और लिंकिंग एफडी वगैरह क्या होती है, बैंक्स के अंदर ये कैसे एक्टिवेटेड होती है। अगर आप लोगों ने चेकआउट नहीं किया है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो गाइस एक बार ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो गाइस हम लोग बात करते हैं आखिर पेटीएम क्यों। तो देखिए, अगर लेट सपोज अगर आपका बैंक मान लीजिए स्वीप इन वगैरह ऑफर नहीं करता है, लिंकिंग एफडी ऑफर नहीं करता, या लेट सपोज आप किसी भी रीज़न की वजह से वो चीज़ें नहीं कर पाते हैं, तो गाइस आपके लिए यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन है पेटीएम, जहाँ पे ये आपको सिमिलर चीज़ें ऑफर करता है और ज़्यादा यहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस आपको नहीं उठाने पड़ते हैं। तो देखिए गाइस, पेटीएम के ऊपर आपको जो स्वीपिंग या फिर लिंकिंग एफडी की जो फैसिलिटी मिलती है, वहाँ पे क्या होता है कि आपने मान लीजिए जो भी बैलेंस है आपने उसकी एफडी करा दी, तो मान लीजिए जब भी उस एफडी को आप ब्रेक करना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है, वो कभी भी आप ब्रेक कर सकते हैं, इवन प्री मैच्योर विड्रॉल भी कर सकते हैं। तो नॉर्मली बैंक्स क्या करती है, अगर आप प्री मैच्योर विड्रॉल करते हैं तो आपका one percent of the interest जो है पेनल्टी लगाता है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आपकी जब भी मर्जी होगी आप वन क्लिक के ऊपर अपना पूरा एफडी का अमाउंट जो है इंस्टेंटली यहाँ पे ब्रेक कर सकते हैं। तो गाइस सबसे अच्छी बात यहाँ पे पेटीएम की यही है। अब गाइस बात करते हैं, कई लोग इसलिए घबराते हैं क्योंकि क्या पेटीएम सिक्योर है एफडी के लिए। तो देखिए, पेटीएम की जो एफडी है वो पावर्ड है पेटीएम पेमेंट्स बैंक के थ्रू, और मैं भी यहाँ पे कई सालों से इसके अंदर कर रहा हूँ। और अच्छी बात है, ये लोग हर बार जो है अलग अलग बैंक के साथ में पार्टनरशिप कर रहे करते हैं। तो अभी राइट now जो पार्टनरशिप इनकी चल रही है वो इंडसइंड बैंक के साथ में चल रही है, जो अभी इंटरेस्ट रेट जो ऑफर कर रहा है एक साल की कुछ 5.50 समथिंग कर रहा है, और छः महीने की बात करो तो 4.75% आपको पर एनम कर रहा है। तो गाइस एटलीस्ट आपको सेविंग अकाउंट के ऊपर जो दो परसेंट तीन परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है उससे यहाँ पे आपको बेटर इंटरेस्ट मिल जाएगा अगर आप पेटीएम के अंदर यहाँ पे इंडसइंड बैंक के साथ में एफडी कराते हैं तो। सो गाइस अगर अल्टीमेटली मैं बात करूं तो आपका जो एफडी का पैसा होगा वो इंडसइंड बैंक के साथ में ही जाएगा। और अच्छी बात यह है, हमारे इंडिया के अंदर एक लॉ है डीआईजीसी, यहाँ पे जो है हर बैंक की जो एफडी होती है उसके ऊपर पांच लाख रुपए का यहाँ पे इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है। मतलब कल को अगर बैंक जो है बैंकरप्ट वगैरह भी हो जाता है तब भी आपका पांच लाख रुपए तक की एफडी जो आपकी प्योरली तरीके से यहाँ पे सिक्योर रहती है। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे आपको पेटीएम के ऊपर एफडी ओपन करने के लिए आखिर क्या चाहिए। तो देखिए, यहाँ पे आपका फुल्ली एक केवाईसी एक्टिवेटेड जो है अकाउंट होना चाहिए पेटीएम के पेमेंट्स बैंक के ऊपर। अब गाइस अगर पेटीएम के पेमेंट्स बैंक के ऊपर आपका अकाउंट नहीं है तो सिंपली आप पेटीएम की यहाँ पे ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, उसका सिंपली आपको केवाईसी प्रोसेस कराना पड़ेगा। देखिए दो टाइप के केवाईसी होते हैं, एक तो जैसे वॉलेट का केवाईसी होता है, आप लोगों को पता होगा कि एक लाख रुपए से ऊपर अगर आपको वॉलेट के अंदर बैलेंस रखना है तो आपको केवाईसी करनी पड़ती है। एक आपका होता है नॉन केवाईसी, जिसके अंदर आप वॉलेट के अंदर बैलेंस रख सकते हैं, लेकिन पेटीएम का जो पेमेंट्स बैंक होगा वो आप यूज नहीं कर पाएंगे। तो गाइस अगर आप केवाईसी करा लेते हैं तो यहाँ पे आपको दोनों चीजें मिलने वाली है। पेटीएम का जो वॉलेट होगा वो भी आप ढंग से यूज कर पाएंगे, साथ में पेटीएम का पेमेंट बैंक होगा वो भी आप यहाँ पे यूज कर पाएंगे, जहां पे आपको वर्चुअल कार्ड और आपका जीरो बैलेंस जैसी आपको कई सारी यहाँ पे फैसिलिटी मिल जाती है। तो देखिए गाइस यहाँ पे आपको स्क्रीन के सामने दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको दो बैलेंस दिख रहे होंगे। मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं कर पाऊंगा क्योंकि पेटीएम की ऐप ये अलाउ नहीं करती है। तो यहाँ पे आप एफडी का बैलेंस देख पा रहे होंगे, प्लस मेरा ओपन बैलेंस भी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। तो गाइस यहाँ पे आप वन क्लिक के ऊपर आराम से अपना जो भी सेविंग अकाउंट के अंदर बैलेंस होगा पेटीएम पेमेंट्स बैंक के ऊपर, वो सिंपली आप एफडी के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं इंडसइंड बैंक के साथ में।
और वन क्लिक के ऊपर ही आप उस एफडी को यहाँ पे कभी भी तोड़ सकते हैं, आपके ऊपर कोई भी यहाँ पे लीगल बाउंडेशन नहीं रहती है। साथ में गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन के सामने आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको एक और अच्छा ऑप्शन ये प्रोवाइड करता है कि यहाँ पे आप एक ऑटोमेटिकली जो अलर्ट भी सेट कर सकते हैं कि अगर मेरा इस लिमिट के ऊपर बैलेंस जाता है तो उसकी ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक एफडी क्रिएट कर देना। सो गाइस ये भी जो है काफी अच्छा फीचर है। अगर कोई भी यहाँ पे ऑटोमेटिकली अपनी स्वीप इन टाइप वाली फैसिलिटी अगर पेटीएम के पेमेंट्स बैंक में यूज करना चाहता है तो ये भी यहाँ पे काफी अच्छा फीचर है। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट से कोई भी सवाल है तो कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइएगा, और अगर आपके कोई भी फीडबैक है न्यू वीडियो रिलेटेड तो प्लीज गाइस मुझे जरूर सजेस्ट कीजिएगा। Thank you guys, thank you very much.